वेलकम टू S.S.C. मेकर आज आज आठ जनवरी 2021 और आठ जनवरी से करेंट अफेर्स के जितने भी इंपोर्टन कोशन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिसकस करेंगे और हर कोशन से रिलेटेड इंपोर्टन फैक्ट भी मैं आप लोग को बताऊंगी तो पूरे वीडियो अब अध्यान से देखें लास्ट में मैं कोशन भी पुछूंगी जिसका अंसर आप लोग को कॉमेंट बॉक्स में लिखना है आई होब सभी करेक्ट अंसर लिखेंगे चलिए स्टर्ट करते हैं आज के फर्स्ट कोशन के साथ लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज याद दिला देना चाहती हूँ जैसा कि आप सभी जानते हैं स्सी मेकर के टीम ने इबुक को लॉंच किया है जिसमें पंदराज उसे ज्यादा कोशन है और साइन्स के जिसमें है 20 सेट टोटल कितने सैट है साइन्स के 20 सेट जनरल अवेलनेस के 20 सेट जीएस वन लाइनर के 25 सेट और माथ्स और रीजनिंग क्योंकि बहुत जादा यह important e-book है सभी बच्चों के लिए NTP से group D और one day one liner exam जो भी है सभी के लिए बहुत जादा important है बहुत nominal से इसकी फीस है 49 रुपीज बहुत जादा इसका चार्ज नहीं है तो I hope सब लोग purchase कर सकते हैं और सब लोग purchase करेंगे चलिए देखते हैं आज के first question के सब first question की बात करें तो निवन में से कौन सा देश खाड़ी सहयोग परिशद का हिस्सा नहीं है तो इसका character answer क्या है इसका character answer है यमन जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं कौन कौन से country साओधी अरभिया, UAE, ओमान, कतर, बहरीन, कुवेट यह सारी countries है खाड़ी सहयोग परिशद का हिस्सा अब मैं बता दूं गल्फ कोपरेशन काउंसिल यह एक काउंसिल है जिसमें छे country's member है कौन-कौन सी बहरीन, कुवेट, ओमान, कतर, साओधी अरभिया और UAE तो इन्हों ने अभी हाल फिलल में एक agreement sign किया है इन सबके leaders ने solidarity and stability के नाम से एक agreement sign किया है जो क सौधी अरभिया में establishment इसका कब हुआ था, 1981 में इसका establishment हुआ था, तो यह चीज़ भी आप लोग याद रखिएगा, तो इसका correct answer क्या है, इसका correct answer बन जाता है क्या, यमन इसका correct answer है, चलिए मोफ करते हैं आज के अगले question की side, next question की अगर हम लोग बात करें, लेकिन हाँ, उस नेक्स कोशन क्या कहता है, आप लोगों का, second question क्या कहता है, वैश्विक आर्थिक संभावना रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की गई है, तो इसका correct answer क्या बन जाता है, इसका correct answer है, जी हाँ, वर्ड बैंक इसका correct answer है, ठीके, अगर हम लोग बात करें, वर्ड बैंक की, तो वर्ड बैंक को found किया था, 1944 में वर्ड बैंक को found किया गया था, ठीके, तो इसका correct answer है, वर्ड बैंक, पहले अनुमान लगाया जा रहा था, पहले अनुमान लगाया जा रहा है, तो अब अनुमान लगाया जा रहा है, कि 4 परसेंट है, यह अनुमान किस के द्वारा लगाया गया है यह अनुमन लगाया गया है वर्ड बैंक के द्वारा चलिए देखते हैं आज का अगला प्रशन के गया है थर्ड कोशन की बात करें तो किसान कल्यान मिशन किस द्वारा किस राज्य द्वारा शुरू किया गया है तो इसका correct answer है उत्तर प्रदेश यूपी इंकम को डबल करने के लिए यूपी ने इस विशन को लॉँच किया है जिसमें बहुत सारे प्रोग्राम्स हैं सारे डिस्टिक यूपी के 75 डिस्टिक में इसको लॉँच किया जाएगा ठीक है और अगर हम लोग बात करें इससे बहुत ज्यादा फाइदा होगा किसानों को हाल फिलल में जरूरत भी है बाइक किसानों को सच मुझ में बहुत जरूरत है इसलिए इसको ये लॉंच किया गया है यूपी गौर्मेंट के द्वारा चलिए दिखते हैं आज का अगला प्रेशन क्या कहता है किस राज्य में विश्व के सबसे बड़े तैरने वाली सोर उर्जा परियोजना का निर्मान किया जाएगा तो इसका करेक्ट आंसर की अगम लोग अगर बात करें तो इसका करेक्ट आंसर है मद्धे प्रदेश मद्धे प्रदेश के खांडव जिले में नर्मदा नदी पर इसका निर्मान किया जाएगा 600 मेगावाट शमता की ओम कारेश्वर बांध पर 3000 करोड रुपे में जिसका निर्मान किया गया है किया जाएगा अब इसका संचालन कब शुरू होगा 2022 में इसका संचालन शुरू होगा यहां पर बात हो रही MP की तो MP की अगर हम लोग बात करें तो MP की यहां पर बात हो रही MP की Capital सबको पता है, भुपाल है, Largest City भी सबको पता है, Indore है Largest City, ठीक है, Governor की बात करें तो Anandhi Ben Patel, Anandhi Ben Patel माके Governor है, और अगर हम लोग बात करें, CM की तो CM कोन है? Shivra Singh Chauhan, SSC, Shivra Singh Chauhan माके Governor है, ठीक है, CM कोन है? शिवरा सिंग चोहान और गवर्नर को ने आनंदी बेन पटी चलिए मूफ करते हैं अगले प्रशन की साइट नेक्स कोशन की अगर हम लोग बात करें तो नेक्स कोशन क्या कहता है हाँ बहुत अच्छे से पढ़ लीजिए बहुत ज्यादा चांसी से अपॉइंटमेंट एस हस्बनी के इस्थान पर नए डिप्टी चीफ और आर्मी स्टाफ के रूप में नियुक्त किया गया है ये बहुत ज्यादा इंपॉटेंट के कोशन होने वाला है तो इसका करेक्ट अंसर क्या है इसका करेक्ट अंसर है चलिए दिखते हैं आज का अगला प्रशन बहारत ये सेना दिवस कब मनाया जाता है चलिए दिखते हैं अगला कोशन विश्व के सबसे लंबे प्लाटफॉर्म का उद्गाटन किस राज्य में मार्च 2021 में किस राज्य में किया जाएगा तो इसका करेक्ट अंसर है करनाटका करनाटका की लोकेशन आप लोग देख पा रहे ह आभी तक का कौन सा है उत्तर प्रदेश में गोरकपुर रेलवे स्टेशन पर 1355 किलोमीटर लंबा दूसरा सबसे लंबा प्लाटफॉर्म हो जाएगा पहला कौन सा हो जाएगा अब मार्च में उधगाटन किया जाएगा करनाटका के ठीक है अब उसके बाद फिर कौन सा आ जाएगा उत्तर प्रदेश के गोरखपुर रेलवे स्टेशन जिसकी लंबाई है तेरह सो पच्पन और करनाटक वाले की कितनी होगी पंदरा सो मीटर ठीक है तो इसका करेक्ट अंसर क्या है इसका करेक्ट अंसर है करनाटक चलिए देखते हैं आज का अगला प्रशन क्या कहत करें तो किसकी अध्यक्षता में दक्षियन एश्या उर्जा सुरक्षा के लिए उच इसतरीय समू का गठन किया गया तो इसका करेक्ट आंसर है राम विने शाही की अध्यक्षता में साउथ एश्या गूरूप फर एनरजी नाम से उर्जा गठन किया गया क्योंकि पूरा एक नया समूह है, इसलिए बहुँत ज़्याद इंपौटेंट ये बन जाता है। भारत सरकार ने भारत सरकार की अध्यक्षता भारत सरकार कोन है? राम विनेशाही इनकी अध्यक्षता में दक्षिन एशिया उर्जा सुरक्षा के लिए एक उच इस्तरिय समूहू का गठन किया गया है. विदेश मंत्राले के Think Tank, Research and Information System for Developing Countries के द्वारा SAGE, मतलब South Asia Energy Security की मतलब इस्थापना की जाएगी, ठीक है, दक्षिन एशिया ही देशों के बीच उर्जा वा सम्मंदित मुद्धों पर प्रभावी सम्वाद के लिए इसका अगठन किया गया, तो इसका correct answer क्या है, इसका correct answer है, चलिए देखते हैं, आज का अगला प्रेश्ण क्या कहता है, भारत सरकार द्वारा Dash Bank के लिए zero coupon bond जारी किये गए, तो इसका correct answer है, पंजाब और सिंध बैंग, भारत सरकार द्वारा पंजाब वा सिंध बैंग के पुनर पूंजी करण के लिए ऐसक किया गया, कितने करोड के पचपन सो करोड रुपए के bond जारी किये गए, ठीक है, zero coupon bond जी ने कहते हैं, ठीक है, तो इसका correct answer क्या है, इसका correct answer है, पंजाब और सिंध बैंग, ठीक है, य 37 के बीच, maturity अवधी के साथ, पचपन सो करोड के zero coupon bond को जारी किया गया, यह question पूछा जा सकता है, अब यहाँ पर बात रही है, पंजाब और सिंध बैंक की तो कब स्थापना हुई थी, 1908 में हुई थी, मुख्याले कहां पर है, नई दिल्ली में इसका मुख्याले है, अब MD और CEO की बात करें, तो Ask Krishnan यहां के MD और CEO है, तो इसका correct answer क्या है, इसका correct answer बन जाता है, पंजाब और सिंध बैंक, चलिए देखते हैं, आज का अगला question क्या कहता है, निम्न में से किस राज्य सरकार ने किसान सूर्योदय यूजना को लागू किया, तो इसका correct answer है, गुज गुजरात, इसका correct answer बन जाता है, गुजरात सरकार ने सिचाई के लिए दिन के समय बिजली की आपूर्ती सुनिष्चित करने के मकसद से किसान सूर्योदय यूजना को शुरू किया है, ठीक है, अगर यहां पर हम लोग बात करें, तो सुबह 5 बज़े से रात 9 बज़े तक बिजली की सप्लाई किये जाने का प्रावधान है, इसमें, और राजे सरकार ने बताया के बटाया कि 2023 तक इस योजना के तहत, पारेशन अव सरंचना स्थापित करने के लिए, पैंतिस्तो करोड रुपए का बज़ेट भी आवंटित किया गया है, तो इसका correct answer है, गुजर भी बहुत ज़्यादा बन जाते हैं, कजाकिस्तान ने मिरत्यु दंड को समाप्त कर दिया, राश्टपती कासीम, जोमार, टोकेव, ने नागरिक और राजनितिक अधिकारों पर अंतरराश्टिये वर्ता, पार्ता के द्वित्य वैकल्पिक प्रोटोकॉल के संसदिये पर हस्ताक्षर किये, और यह है दस्तावेज संयुक राश्टे संदी के हस्ताक्षर करता को मृत्यु दंड के उन्मूलन के लिए प्रतिबत भी करता है, तो इसका correct answer है कजाकिस्तान, यह आप location देख पा रहे हैं, directly location भी पूछने के चांसे बन जाते हैं कहीं बार, चलिए देखते हैं, क्विक रिविजन की अगर हम लोग नज़र डालें क्विक रिविजन की तरफ, तो पठना की मौसम विज्ञान वैजशाला को शतापदी अवलोकन इस्टेशन का दर्जा दिया गया है, मध्य प्रदेश की सरकार ने लांच पैड योजना को लांच किया है, ब आइग्रेंट वर्कर सेल का उद्गाटन गुजरात में किया गया है, मलाला यूसुफ जई स्कॉलर्शिप अक्ट को अमेरिका की संसत के द्वारा पास किया गया, तो इसकी हमने देखा कोई क्रिविजन, I hope सब लोगों को अच्छे से याद हो गयोंगे, वान लाइनर के फ सभी बचे करेक्ट आंसर लिखेंगे, आज का आप लोग का कोशन क्या कहता है, आज का आपका कोशन है किस राजे में चौथी वैश्विक आयरवेर महुत सब का आयोजन किया जाएगा, इनमें से एक औप्शन करेक्ट है, I hope सभी करेक्ट आंसर लिखेंगे, और हाँ वीड तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, टेलिग्राम के गुरूप को वहां से जाके फटा-फट से ज्वाइन कर लीजे, आप डेली पीडिएफ आप लोग को प्रोवाइड हो जाती है, पीडिएफ बहुत जादा जरूरी होती है, इसलिए जरूर से जरूर वीडियो को शेयर करें, जिससे सभी बच्चे लाब उठा पाएं, और अगर आप चैनल पर नहीं है, तो मेक शार चैनल को सब्सक्राइब करें, उसके बगल में बैल आइकोन को भी प्रस करें, जिससे सारे नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पर मिलते ज